नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SwastikClasses में। दोस्तों, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की दृष्टि से हम लोग सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक घटनाओं का लगातार एक हफ्ते से अध्ययन कर रहे हैं, जिसके कड़ी में दोस्तों यह अगला वीडियो है आप सभी के लिए। इसमें 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि परीक्षा की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो देर न करते हुए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, इकाना इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? फिर से देखिए प्रश्न क्या है, इकाना इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। ये कहाँ पे दोस्तों? उत्तर प्रदेश में। ठीक है, इसका जो नया नाम है वो क्या है कि Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee Ekana cricket stadium. Clear. आगे देखते हैं दूसरा प्रश्न, the test of my life, the test of my life पुस्तक, पुस्तक के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है राहुल द्रविड़, शोभा डे, शेन वार्न और युवराज सिंह। युवराज सिंह, अ, शेन वार्न ने अभी नो स्पिन आपने पढ़ा था इसके पहले वीडियो में, तो इसके लेखक कौन है? Yuvraj Singh, the test of my life के। ओके, आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि सोमनाथ के मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? सोमनाथ के मंदिर पर किसने आक्रमण किया था? आपके ऑप्शन है बाबर, नादिर शाह, मोहम्मद गोरी, महमूद गजनवी। तो सही आंसर क्या है दोस्तों? महमूद गजनवी। महमूद गजनवी अफगानिस्तान के गजनी राज्य का क्या था? राजा था और यह भारत पर 17 बार आक्रमण किया। कितनी बार? 17 बार भारत पर आक्रमण किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है पंकज आडवाणी, पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित हैं? पंकज आडवाणी ये हैं हॉकी, गोल्फ, फुटबॉल या बिलियर्ड्स। सही ऑप्शन क्या है दोस्तों? पंकज आडवाणी बिलियर्ड्स भारतीय खिलाड़ी हैं, ये बिलियर्ड्स, अ, खेल से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, बेहद इंपॉर्टेंट है, कल्प योजना संबंधित है। कल्प योजना किससे संबंधित है? ऑप्शन है बेसिक शिक्षा से, उच्च शिक्षा से, माध्यमिक शिक्षा से या प्राविधिक शिक्षा से। तो सही आंसर क्या है दोस्तों इसका? कल्प योजना बेसिक शिक्षा से संबंधित है। आगे देखते हैं, वर्ष 2020 के ओलंपिक खेल प्रस्तावित होने हैं कहाँ पे? ऑप्शन है जापान में, ब्राज़ील में, स्पेन में या दक्षिण अफ्रीका में। तो सही आंसर क्या है दोस्तों? सही आंसर है जापान, टोक्यो जापान में होने हैं। कब से कब तक ये होना है दोस्तों? 24 जुलाई से 9 अगस्त तक। ठीक है, 24 जुलाई से 9 अगस्त तक होना है टोक्यो जापान में वर्ष 2020 के ओलंपिक खेल। क्लियर। आगे देखते हैं सातवां प्रश्न, दीपा मलिक हाल ही में खबर में रही, वह किस खेल से संबंधित हैं? दीपा मलिक जो कि हाल ही में खबर में रही, वह किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन है बैडमिंटन, क्रिकेट, भाला फेंक या नन ऑफ दीज. भाला फेंक को क्या बोलते हैं? जेवलिन थ्रो भी बोला जाता है। तो सही आंसर क्या है दोस्तों इसका? ऑप्शन सी, भाला फेंक में दीपा मलिक चर्चित में रही। ठीक है, ये एक दिव्यांग भारतीय खिलाड़ी हैं, दिव्यांग भारतीय खिलाड़ी हैं कौन? दीपा मलिक जी। ठीक, इनको भाला फेंक यानी जेवलिन थ्रो और तैराकी इत्यादि खेलों के लिए जाना जाता है। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, मिस इंडिया 2018 का खिताब से किसे नवाजा गया? प्रश्न एक बार फिर से पढ़िए कि मिस इंडिया 2018 का खिताब से किसे नवाजा गया? ऑप्शन है मानुषी छिल्लर, स्टेफनी डेल, श्री सैनी या अनुकृति बॉस। तो सही आंसर क्या है दोस्तों इसका? सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुकृति बास। अनुकृति बास ये अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को इनका जन्म हुआ था और ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। ठीक है, तमिलनाडु से ये बिलोंग करती हैं। ठीक, कौन? अनुकृत बॉस, ये मिस इंडिया 2018 का खिताब से इनको नवाजा गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एपीजे सॉरी एपीजी हो गया है, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किस राज्य में स्थित है? एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आपके आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, ओडिशा। तो सही आंसर क्या है दोस्तों? इसका सही आंसर है ओडिशा। ओडिशा में भद्रक जिला एक, भद्रक जिले में पहले एक स्थित था व्हीलर द्वीप, व्हीलर द्वीप था, इसी का नाम परिवर्तित करके कर दिया गया है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। कहाँ पे? ओडिशा में, ओडिशा के भद्रक जिले में है ये। ठीक, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हरियाणा के किस ग्राम पंचायत ने शौचालय नहीं तो दुल्हन नहीं का प्रस्ताव पास किया है? ऑप्शन है बरोला, दानीपुर, जांधेरी, गोदिका। कहाँ के? हरियाणा के किस ग्राम पंचायत ने? तो हरियाणा के गोदिका ग्राम पंचायत ने शौचालय नहीं तो दुल्हन नहीं प्रस्ताव पास किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बेहद इंपॉर्टेंट है, काला चांद किस चित्रकार की विश्व विख्यात कृति है? काला चांद किस चित्रकार की विश्व विख्यात कृति है? ऑप्शन है आपके मकबूल फिदा हुसैन, राजा रवि वर्मा, सतीश गुजराल और तैयब मेहता। तो सही आंसर क्या है दोस्तों? सतीश गुजराल जी का ये काला चांद जो है कृति काफ़ी विश्वविख्यात है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दरवाजा बंद अभियान, दरवाजा बंद अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, साक्षी मलिक, अमिताभ बच्चन या विद्या बालन। इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? अमिताभ बच्चन दरवाजा बंद अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं। ठीक है, दरवाजा बंद अभियान जो था ये इसका क्या उद्देश्य था कि खुले में शौच बंद करने के लिए, खुले में शौच को बंद करने के लिए और शौचालय उपयोग को बढ़ावा देने के लिए, खुले में शौच बंद करना और शौचालय उपयोग का बढ़ावा, शौचालय उपयोग का बढ़ावा देने के लिए। ठीक, उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप लोग। आगे देखते हैं, Bhim app, B H I M, Bhim app को हाल ही में भारत सरकार द्वारा जारी किया गया। ठीक है, तो भीम में आई से क्या तात्पर्य है, आई से क्या मतलब है? ऑप्शन है आपके इंटरफेस, इंस्टीट्यूट, इंडी और इंटर। इंटरफेस, इंस्टीट्यूट, इंडे और इंटर। तो सही आंसर क्या है दोस्तों इसका? Option A, interface. Bhim का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग समझ लीजिए, Bharat, B H R E T होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी। ठीक, इसको एन पी सी आई द्वारा डेवलप किया गया। ठीक है, जिसका फुल फॉर्म है national payment corporation of India, national payment corporation of India. अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध त्योहार ओणम किस राज्य में बड़ी हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है? प्रसिद्ध त्योहार ओणम किस राज्य में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है? तो ऑप्शन है आपके तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या गोवा। सही आंसर क्या है दोस्तों? केरल में ओणम बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि नॉर्वे की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन है आपके असमान, नाइपीताओ, येरूशलेम, ओस्लो। सही आंसर क्या है दोस्तों इसका? ओस्लो। नॉर्वे की राजधानी कहाँ पे है? ओस्लो में है। और नार-, नॉर्वे की भाषा क्या है? नॉर्वेजियन। नॉर्वेजियन इसका लैंग्वेज है, नॉर्वेजियन। ठीक, और मुद्रा क्या है इसका? ये भाषा हो गया, भाषा नॉर्वेजियन। ठीक है, भाषा और राजभाषा भी नॉर्वेजियन है। मुद्रा है इसका नॉर्वेजियाई, नॉर्वेजियाई क्रोन। ठीक है, तो नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। ठीक है, और भाषा है इसकी नॉर्वेजियन, मुद्रा है नॉर्वेजियाई क्रोन। क्लियर। एक क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के लिए, तो भ्रष्टाचार भारत छोड़ो पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? ऑप्शन है खुशवंत सिंह, मैरी कॉम, किरण बेदी, अमृता प्रीतम। इसके पहले मैंने इस चीज़ को बताया हुआ है। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताओगे। क्लियर। तो जो दोस्त चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दोस्तों प्रेस कर दीजिएगा। बेल आइकन जो घंटे का निशान होता है उसको आप ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप उसको प्रेस करते हो तभी आपको नोटिफिकेशन, अ, Swastik Classes के मिलते रहेंगे। ठीक, और आप, अ, डेली अपडेट होते रहेंगे। क्लियर। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।